हेलो दोस्तों, PMBB चैनल से मैं आपका दोस्त अतुल एक बार फिर हाजिर हूँ एक्सेल को यूज़ करने के लिए एक नई टिप लेकर। उम्मीद है कि ये नया नुस्खा भी आपको ज़रूर फ़ायदा पहुंचाएगा। लिखें नीचे कमेंट सेक्शन में, और अगर आपको मेरी टिप्स अच्छी लगें तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का टॉपिक है how to multiply in Excel, यानी एक्सेल में गुणा कैसे करें। आइए देखते हैं। तो दोस्तों, ये एक फाइल बनाई हुई है मैंने, बेसिकली घर के सामान की एक लिस्ट है। और देखें तो इसको कैसे स्ट्रक्चर किया हुआ है। ये पहला कॉलम आइटम्स का है, बेल, वॉच, शूज़ वगैरह वगैरह। दूसरा कॉलम है जिसको मैंने ए बोला है, क्वांटिटी बॉट, कितना सामान हमने खरीदा है, यानी बेल चार खरीदी, वॉच दो खरीदी, कितने में खरीदी, रेट पर यूनिट। बेल डेढ़ सौ रुपये की एक थी, वॉच पाँच सौ रुपये की एक थी, वगैरह वगैरह। अब हमें देखना है हमने टोटल खर्चा कितना किया है हर आइटम के ऊपर। तो जाहिर सी बात है आपको ए और बी को आपस में multiply करना पड़ेगा यहाँ आंसर लाने के लिए। ठीक है, जैसे ये है तो इसका आंसर आना चाहिए दस इंटू बीस यानी दो सौ। तो ऐसे हमको सब आंसर्स चाहिए। तो एक्सेल को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं multiplication के लिए, वो हम देखेंगे। देखिए, दो चीज़ें हैं जो मैं यहाँ आपको बताना चाहूँगा कि एक तो फार्मूला, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया है कि कोई भी फार्मूला लगाने के लिए हमें पहले इज इक्वल टू टाइप करना पड़ता है उस सेल में जहाँ हमको आंसर चाहिए। तो हमको आंसर चाहिए यहाँ पर, तो हम कुछ भी करने से पहले इज इक्वल टू लिखेंगे। ठीक है, ये हो गई पहली बात। दूसरी बात ये कि ये आम यूसेज में ए इंटू बी करना है हमने, ए मल्टीप्लाइड बाय बी करना है, तो एक क्रॉस का साइन होता है, यानी एक्स का साइन होता है। लेकिन यहाँ पर एक्सेल में एक्स multiplication नहीं करता, उसकी जगह हमें स्टार यूज़ करना पड़ता है। ये स्टार कहाँ मिलता है? आप अपने कीबोर्ड पे देखेंगे तो आठ नंबर वाली की जो है उसके ऊपर स्टार बना होता है। तो शिफ्ट दबाए रख के और अगर आप आठ को दबाएंगे तो वो स्टार प्रिंट होगा। ये बड़ी बेसिक सी चीज़ है, पर मुझे फिर भी ठीक लगा कि मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं। तो हमें ये तरीके इस्तेमाल करने हैं multiplication करने के। सब एक जैसी ही चीज़ें हैं, लेकिन एक एक करके हम देखते हैं क्या है ये। तो अभी हम देखेंगे बेल का खर्चा कितना हुआ हमारा। तो इज इक्वल टू हमने टाइप किया है, अब हम लिखेंगे चार। अभी हम मैनुअल multiplication कर रहे हैं। चार इंटू, इंटू कैसे करेंगे, शिफ्ट दबा के आठ और डेढ़ सौ। अब मैंने किया एंटर, तो देखिए आंसर बिल्कुल सही आ गया छः सौ।
आंसर तो सही आ गया, क्या है, इज इक्वल टू चार स्टार यानी Multiplication डेढ़ सौ, यानी आंसर छः सौ है। अब इसमें समस्या एक ही है, जब हमने सारी लिस्ट बना ली तो हमें ख्याल आया कि अरे नहीं, घंटी जो थी वो डेढ़ सौ की नहीं थी, सौ रुपये की थी। चलो इसको ठीक करें, सौ रुपये, एंटर, लेकिन आंसर क्या है, 600 का 600। क्यों? क्योंकि हमने मैन्युअली यहाँ पर नंबर टाइप किए हैं, नंबर बदल गया तो भी ये फॉर्मूला भी चेंज करना पड़ेगा। सो, हालांकि ये कैलकुलेटर की तरह काम करता है एक्सेल, लेकिन ऐसे कोई फ़ायदा नहीं है इसका। तो मुझे पर्सनली ये वाला तरीका पसंद नहीं है, इसको मैं क्रॉस कर रहा हूँ। अब हम देखते हैं दूसरा क्या तरीका है। दूसरे में हम फॉर्मूला डालेंगे, इज इक्वल टू हमने पहले यूज़ किया, अब हम बोलेंगे कि ये वाले सेल में जो है, इसको मैंने क्लिक किया, इसने सेल का एड्रेस ले लिया। सेल का एड्रेस मतलब ई और ये सेवन, और ये देख रहे हैं डॉटेड लाइन घूम रही है यहाँ पर, और यहाँ पर देखें ये ई सेवन लिखा हुआ है। तो ई सेवन में जो है वो और स्टार यानी Multiplication, और ये एफ सेवन में जो है, ये दोनों को multiply जब हम करेंगे तो हमें वॉच का खर्चा मिल जाएगा। तो E seven into F seven और ये किया एंटर, देखिए आंसर आ गया हज़ार। अब इस केस में अब वही प्रॉब्लम जो हमारी हो गई थी, अरे नहीं वॉच तो 500 की नहीं थी, 400 की थी। अब देखिए मैं इसको 400 कर देता हूँ, सॉरी यहाँ पर मैंने इसको 400 कर दिया और एंटर करूँगा तो देखिए इसकी वैल्यू चेंज हो गई, 800 हो गया ये, है ना। तो ये इसका फ़ायदा यही है एक्सेल को यूज़ करने का फॉर्मूला से कि उस सेल में जो कंटेंट जब भी चेंज होगा तो आपका आंसर फाइनली चेंज हो जाएगा। अच्छा, अब हम आते हैं प्रोडक्ट फार्मूला पे। देखिए इज इक्वल टू, अब हम टाइप करना शुरू करते हैं पी आर ओ डी। देखिए इसने अपने आप प्रोडक्ट बता दिया यहाँ पर। इसको मैं डबल क्लिक करूँगा तो प्रोडक्ट के बाद इसने एक पैरेंथेसिस डाली है, फिर बोलता है पहला नंबर कॉमा दूसरा नंबर कॉमा, और करते जाओ जब तक आपके नंबर नहीं ख़त्म होते। तो पहला नंबर यानी ये ई एट, फिर कॉमा दूसरा नंबर मतलब ये एफ एट, और मैंने इसको बंद कर दिया और एंटर, आ गया 1600। तो आंसर वैसे ही आएगा multiplication. इसने क्या किया, प्रोडक्ट और दो नंबर्स का multiplication कर दिया। ये तो ठीक है, लेकिन अगर आपके पास बहुत सारे नंबर हैं, जैसे मैं पहले यहाँ करते हैं फिर इधर करेंगे। ये अब हम प्रोडक्ट फार्मूला को कोलन के साथ यूज करेंगे, देखते हैं क्या होता है। Is equal to P R O D U C T product, parenthesis चालू, यानी शिफ्ट नाइन, और उसके बाद एक हम रेंज सिलेक्ट करेंगे। ये यहाँ से पकड़े पकड़े लेफ्ट क्लिक किए हुए मैंने इसको राइट में खींचा तो ये पूरी लिस्ट सिलेक्ट हो गई, यानी 6 से लेकर 20 तक। एज्यूम करें कि इसके बीच में भी कुछ था तो 6 से लेकर 20 तक, और ये पैरेंथेसिस बंद। तो देखिए यहाँ पर इसने E nine colon F nine कर दिया है, यानी ई नाइन से लेकर एफ नाइन तक जितने भी नंबर होते वो सारे ये सिलेक्ट कर लेता, और ये एंटर। अभी दो ही नंबर थे तो सिक्स इंटू वन ट्वेंटी यानी सेवन ट्वेंटी आ गया आंसर। ठीक है, मान लीजिए यही काम मैं यहाँ करूँ, is equal to P R O D U C T और पैरेंथेसिस चालू, और यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ई सिक्स से लेकर ई ट्वेल्व तक जितने नंबर हैं उन सबका multiplication इसने कर दिया, है ना, बड़ा आसान। ओके, अब हम जाते हैं अगले तरीके पे। अगला तरीका है एफ एक्स को कैसे यूज़ करना है। एफ एक्स मतलब फंक्शन। फंक्शन दो तरह से मिलता है अपने को, एक तो यहाँ पर लिखा है ये एफ एक्स इंसर्ट फंक्शन, दूसरा सेम चीज़ फार्मूला में जाके ये इंसर्ट फंक्शन मिलता है, कहीं से भी कर सकते हैं। ठीक है, तीसरा ये देखिए यहाँ ये बता रहा है, ये सब शॉर्टकट्स होते हैं। शिफ्ट दबा के अगर आप एफ थ्री दबाएंगे अपने कीबोर्ड पे तो आपको सेम चीज़ मिलेगी। तो अभी हम यहाँ से फंक्शन दबाते हैं। जब फंक्शन हुआ तो हम बोल रहे हैं कि हमको क्या करना है, हमको multiplication करना है। Multiplication मतलब P R O D U C T product निकालना है। गो, ये कई टाइप के प्रोडक्ट्स हैं, ये हमने बेसिक प्रोडक्ट निकालना है। ठीक है, जब हमने उसको क्लिक किया तो बोल रहा है कि कौन से नंबर करने हैं, तो हम इसको बोलेंगे नंबर वन है हमारा, कौन सा है, ये वाला टी सेट वाला। ठीक है, ई टेन। देखिए राइट को, राइट में एक बटन है, मैंने उसको दबा दिया तो इसने बोला हमने ई टेन ले लिया है। ई टेन कौन सा नंबर है, थ्री है, हाँ ये थ्री है। अब हमको चाहिए दूसरा नंबर, दूसरे नंबर के लिए क्लिक करेंगे तो ये फोर थर्टी हमको सिलेक्ट करना है, यानी एफ टेन सिलेक्ट करना है। ये क्लिक कर दिया। ऐसे आप नंबर सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ तक चाहिए आपको, और ओके।
तो देखिए यहाँ पर इसने 1290 आंसर दे दिया। और अब इसको मैं अगर क्लिक करूँगा, इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए इसका भी वही है, product E ten comma F ten, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे product E nine colon F nine, यहाँ देखेंगे product E ten E eight comma F eight. तो आप फंक्शन से जाएं या मैन्युअली लिखें, चीज़ वही आती है। अच्छा, अब देखें, अब कॉपी पेस्ट का क्या, आपने जैसे ये फार्मूला लिखा था यहाँ पर E seven into F seven, यहाँ आंसर आएगा। आपने यहाँ से इसको कॉपी किया, ये मैंने राइट क्लिक करके कॉपी कर दिया और इन दोनों में मैंने सिलेक्ट करके राइट क्लिक किया और पेस्ट कर दिया। देखिए अभी क्या करेगा, इसने E eleven into F eleven type कर लिया अपने आप, इसने E twelve into F twelve type कर लिया अपने आप। जो रो का नंबर होता है वो रो नंबर के हिसाब से फॉर्मूले आने शुरू हो जाते हैं। तो ये थे कई तरीके Multiplication करने के। हालांकि सबसे ज़्यादा जो यूज़ होते हैं वो इस तरह के फॉर्मूले होते हैं। आप रेंज अगर करना चाहते हैं तो कोलन वाले होते हैं, ये वाले जो हैं। तो है ना सिंपल, ये एक्सेल है ही इतनी आसान। छोटी छोटी ऐसी टिप्स को देखें, प्रैक्टिस करें और बड़ी जल्दी आपको एक्सेल अच्छे से आ जाएगी। और अगर अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि नए वीडियोस रिलीज़ होने पर नोटिफिकेशन आपको आता रहे। चलता हूं और लौट कर मिलता हूं एक नई टिप के साथ अगले वीडियो में। आपका दोस्त अतुल PMBB चैनल से साइनिंग ऑफ। Bye bye.